नमस्कार दोस्तों आप सबका फिर से स्वावत है आज हम आपको हमारे शरीक के एक ऐसे अंग के बारे में बोलना चाहेंगे उसके क्यार कैसे लेंगे उसके बारे में आपको कुछ छोटे छोटे वैलुबिल टिप्स देने आया हैं लाकिन उससे पहले आप लोग जो आज पहली बार हमारे वीडियो देख रहे हमारे चैनल के आया हैं देखने के लिए उनको बहुत-बहुत स्वागत और एक चीज़ तो जरूर बोलूँगी कि वीडियो को प्लीज पहले से एड तक जरूर देखिए और देखने के बार अगर आखों के बार में मैंने पहले भी आप लोगों को इक टो आखों के अलरजी के ऊपर मैंने वीडियो दिये थे फिर आखों को कैसे और की अर्ट रहे लिए था आज हम बात करने वाले हैं कि आप जिसे जिलों की आखी अच्छी है कोई पावर नहीं है कोई अलरजी नहीं है वो लोग किस तरह क्या-क्या स्टेफ्स फॉलो करेंगे क्या-क्या मिथट फॉलो करेंगे ताकि आखी आखी सभी स्टाम मत रखें पहले जो टिक में जरूर आप सब को बोड़ना चाहूंगी that is wash your eyes as much as possible जादा जादा करके जब भी काम करने के बीच में हो लिखते लिखते हो आफिस के काम के बीच में हो प्लीज आखों को बारे बारे से थोईए कई बाहर से घर के अंदर आए तक भी आखों में जादा करने पाने से थोईए ऑफिस में आए थेर भी आखों को पानी से थोईए वे किज लोग खाजल लगाते हो तो बार में इस पर क्या है आँशे साफ रहनी चाहिए कि आप आँखो जितना थो得 और में तना साफ रखते हो इसमें प्रसने जो एकमस से सेलूशन है उसमें वाटव जाता रहता है जो आपके आँखो को सूमे से बचाता है और फ्रेश फील देता है आपको ताके आप खंटो बर चाहे लागताब में मैठो या आप लिखो कुछ भी करो लेकिन आपको टारटनेस में इसके लबा दूसरा कि एक तरह लगातार को भी आँखो को स्ट्रेस मत दो चाहे आप वह चैकिंग कर रहे हो या आप लाटॉप में उचकाम कर रहे हो या आप बहुत दे तक पढ़ाई कर रहे हो तो प्लीज बीच बीच में गैप दो क्योंकि अगर तुम गैप नहीं दोगे तो तुम्हारे आँखों में स्ट्रेस जादा आचाएगा और जादा स्ट आपके लेंस के पावर को बराने में इंफ्लेंस करता है तेस्टी बात रात को प्लीज प्रॉपरली सोया करो तुम जितना सोगे तुम जितना रेस्ट लोगे तुम्हारी आखों को उतना रेस्ट मिलेगा और जितना आखों को रेस्ट मिलेगा उतना तुम सेहत मत रहोगे अच्छे है किसी डॉक्टर से पूछ के तुम अपने बैग में प्लूशन अभी बहुत साथा है जैसे गल्मियों के टाइम पर किसी सड्डियों के टाइम पर जिन्लों को एलर्जी होने की टेंडेंसी है तो उनके लिए एक तो special advice रहेगा प्लीज अपने बैग में अच्छे से किसी optician से जो लोग को डॉक्टर है आपको के ऐसे अच्छे डॉक्टर से सला करके एक अच्छा eye drop अपने पास जरूर रखना लेकिन हाधार रहे वो drop एक महीन से जादा इस्तमाल मत करना अगर उसमें द अच्छे बिल्कुल भी नहीं इसका इलावा जैसा कि आप सभी हम सभी लोग से busy रहते हैं इंटरनेट के साथ जुड़े रहते हैं करी चीज़े अपने mobile के सब कुछ करते हैं तो उन लगों के लिए तो छोटा सा advice में ज़रूर दोगी कि घंटों पे घंटों बैठे मत रख अगर आप मोबाइल देखते हो इनके आखों में पावन है या पावन नहीं है तो उनके लिए भी एक ही advice रहेगा कि प्लीज ब्लिंक योर आइस आप कॉंस्टाइट दीवी देखें कंप्यूटर देखें मोबाइल देखें कुछ भी देखें ब्लिंक करना मत भूलना आप अतना ब्लिंक करोगे आपकी आखे उतनी अच्छे रहेगी और उसमें पावर बढ़ने के chances कम हो जाते हैं मुझे देखो ना भई हम भी तो बहुत मोबाइल देखते हैं सब कुछ करते हैं लेकिन आखें ब्लिंक करते हो ब्लिंक करने से क्या होता है आपकों के muscles में contraction expansion होता ह जो lens के power को adjust करने में help परता है ताके आप mobile लोग तीवी लेको कुछ भी करो लेकिन आखें आखें के lens प्रोटेक्टेड रहे है आज के रिए इतना ही हम फिर से हैंगी तूसरे वीडियो को लेकर लिकिन प्लीज हमने चोटे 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 देखना you will feel more better और हाँ आप मेंसे मैंने चिर्लों को drop लेने के लिए मैंने चोटे आद्वाइस की लिए प्लीज डॉक्टर से बिना पुछे कोई भी drop सर्फ मेडिकेशन के जरीए मत इस्तवाल करो प्लीज क्यूंकि एक डॉक्टर कोई सबसर बेस पताव होगा कि आपके आ या इसके लबा आप लोग किस-किस विशय के उपर और वीडियो चाहते हैं वो भी प्लीज आपको जरूर बोलना और अपने हमारे चैनल को अगर आपको अच्छा लगाओ वीडियो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्स्ट्राइब कीजिए और सब्स्राइब करने के बाद पा